जिसने पूरी दुकान के बारे में पूरी जूलरी श्वाप के बारे में एक एक डिटेल इन दोनों तक महुचाई थी तो पचीस करोड की चोरी में दो लोग गिरफतार हो गए हैं जिस तरीके से फिल्मी आज में इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था पुलिस पर लगातार सवाल खड़े हो रहे थे लेकिन पुलिस ने 36 कर से दो लोगों को गिरफतार कर लिया है और पुलिस ने जो चोरी की जूलरी है उसे भी बरामत कर लिया है ज्यादतर रेकवरी हो चुकी है जानकारी मिल रही है दो लोग अभी पुलिस की गिरफ्ट में आए हैं और अब उनसे पूछताच की जा रही है तो दिली के इलाके में बड़ी चोरी को अंजाम दिया गया था बगोल इलाके में बड़ी चोरी को अंजाम दिया गया था 25 करोर के गहने चोर चुरा कर भागे थे और एक फुल और के गहने चुराकर ये चौर फरार हो गए थे पुलिस मंगलवाल से ही लगातार इन चौरों के तलाश कर रही थी और अब जानकारी मिल रही है किünkü दो लूटेरे फिलाल गिरफतार हो चुके हैं और 36 कर से ये काम्याबी मिली है अतुल भाचिया मेरे सहीूगी इस वक चुड़ गें ज़यवत जानकारी की साथ अतुल क्या जानकारी मिल पा रही है कितनी रिकवरी इन दोनों लट्यूरे के पास से फिलाल हो पाई है देखे प्राची लोकेश श्रिवास और इसके अलावा श्रिवा चंदरवन्शी इन दो लोकों की गिरफतारी दिली पुलिस की साथी दिस्टिक ने की है और हम इस समय उसी शोरूम उम्राव सिंग शोरूम में मौझूद है जहाँ पर इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था मंगलवार को जब शोरूम के मालिक यहाँ पर पहुँचते हैं तब वो देखते हैं कि यहाँ पर च्छत से चोर जो है वो इसके अंदर दाखिल हुए थे और उसके बाद वो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह होल उन्होंने बनाया था यहाँ पर बनाया गया था जिसके जरिये यह लोग इस शोरूम के अंदर एंट्री करते हैं और यह देखें यह पूरा होल हम आपको दिखा रहे हैं जहां से चोर पहले छट पे पहुंचते हैं चत से पहुंचने के बाद इस जगाप पर आते हैं और यहाँ पर दिवार काट कर बकाईदा इस शोरूम के अंदर एंट्री करते हैं तो फिलहाँ जो है दिल्ली पुलिस लगातार और इसके लाबब क्राइम ब्रांच की टीम लगातार जो है वो चोरू की तलाश कर रही थ CCTV फुटेज जो है वो खंगाले गए थे और प्राची आप देखेंगे शोरूम के अंदर जितनी भी जोलरी थी चाए वो गोल्ड जोलरी थी चाए वो डायमन जोलरी थी उसको यहाँ से चोर लेकर फरार हो गई थे लेकिन जो सिल्वर की जोलरी थी आप यहाँ सीधे हाँ सर मावीर जी पहली बाटो पुलिस ने बड़ी काम्यावि Speech गिया और घृपतार किया और पोप नहीं है। यहां और कंब और किन बिएया काम किया और अंगरी किया है। किया है। अमने को इंसे कम बहुत को साफ किया है। पाविर जी है प्राची ये शोरूम के मालिक है इनका कहना है कि ना ही तो शिवा और ना ही जो दूसरा शक्स है वो यहां पर काम करते थे तो अभी पुलिस पूरे मामले का खुलासा करेगी कि आखिर किस तरीके से इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया क्योंकि पहले य उसके बाद पूरा जो मंडे का दिन था और इसके लाबा जब मंडे और इसका ट्यूजडे को जब यहां पर पहुंचते हैं लगबग सारे दस वजे के करीब तब यह देखते हैं कि यहां पर पूरा होल किया गया है और जो शोरूम था इसके अंदर काफी धूर उड़ रह अपर शोर जो रूम ने रहे गषटी है और इसके बाद अब यहां पर आज देखेंगा अभी यह पूरा शोरूम है इसमें जो गोल्ड और जो इसके लावा जो डाइमंड की जोएलरी थी वो यहां से पूरे तरीके से चोरी कर ली गई थी जब कि अतुल देखी बड़ी काविया भी दिल्ली पुलिस के हाथ में लगी है लेकिन क्या अतुल यह सिर्फ दो लोगों का ही गिरो है गैंग है जो ऐसे चोरी की वारदातों को अंजाम देता है 25 करोड के लूट क्या दो लोगों ने ही की है ऐसा संभव है बिल्कुल बताया तो यह भी जाता है प्राची की जो चोर है वो यहां पर संडे की रात को ही जब यह शोरूम के मालिक यहां से शोरूम को आठ बंद करके जाते हैं उसके बाद यहां पर उन्हो लोग वापिस निकलते हैं और जब क्योंकि मंडे को यह पूरी मार्केट बंद होती है यह शोरूम बंद होता है इसके ट्यूजडे को जब मालिक यहां पर सुबह पहुंशते हैं लगकर साड़े 10 वजे के करीब तब उन्हें इस चोरी की वारदात का पता लगता है बताया यहां पर यही बना हुआ है कि जब दोनों महाविर जीन जिस तरीके से हमें बताया कि दोनों जो एरेस्टिंग हुई है वो यहां पर काम नहीं करते थे तो आखिर उनको यह लीड कैसे मिली यह रास्ता उन्हें कैसे पता था यह अब पूरा राज से परदा जो है वो दिल्